विराट कोहली ने जो कैच पकड़ा ऋषभ पंत का, उसके बाद अनुष्का शर्मा का रिएक्शन देखने लायक था और ये मैच का सबसे बड़ा मोमेंट था गाइस। दरअसल हुआ कुछ ऐसा था, rcb वर्सेस दिल्ली कैपिटल्स का मैच तो चल रहा था, लेकिन विराट कोहली बैटिंग पे पूरी तरीके से फ्लॉप रहे थे क्योंकि वो रन आउट हो गए थे और इस सीजन में वो दो बार रन आउट हो चुके हैं, लेकिन बैटिंग कोलैप्स हो गया था शुरुआत में। And Faf du Plessis, Virat Kohli और शुरू के बल्लेबाज जैसे अनुज रावत भी नहीं चले थे, लेकिन उसके बाद जो कि हर मैच में बैटिंग कर रहे दिनेश कार्तिक हमेशा rcb के लिए सर्वाइवल बनकर खड़े होते हैं। जब शुरू के बल्लेबाज आउट हो जाते हैं तो उन्होंने और शहबाज अहमद ने संतानवे रन की पार्टनरशिप की और एक अच्छा स्कोर 190 का टोटल दिल्ली कैपिटल्स को दिया। एंड दिल्ली कैपिटल्स जब बैटिंग करने आई तो उनकी भी शुरुआत बहुत अच्छी हुई। एंड उसके बाद पृथ्वी शॉ को आउट कर दिया मोहम्मद सिराज ने पावर प्ले में ही, लेकिन डेविड वार्नर ने जो बैटिंग की, जिस तरीके से वो कंसिस्टेंसी अपनी दिखाई और इस मैच में भी उन्होंने 50 लगाए, लेकिन 50 तो लगाई ही, लेकिन उन्होंने बहुत तेज़ी से बैटिंग की। ऐसा लग रहा था कि एक बीच में वो बड़े ही आसानी से मैच को लेकर जाएंगे, लेकिन उनकी जो विकेट गिरी, हालांकि अंपायर ने उनको आउट नहीं दिया था, लेकिन उनकी जो विकेट ली वनिंदु हसरंगा ने, उसके बाद जो विराट कोहली का रिएक्शन था बिल्कुल फायर वाला रिएक्शन था। एंड उसके बाद जब पूरी टीम ने स्क्रीन पर देखा कि वो बॉल विकेट को हिटिंग कर रही है, तो उसके बाद ही विराट कोहली डेविड वार्नर के सामने जाते हैं और इतना खतरनाक सेलिब्रेशन करता है फुल फायरी टाइप में, और वो रिएक्शन विराट कोहली का सब कुछ बता रहा था कि ये विकेट कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड विराट कोहली वहाँ पर अग्रेशन अपना दिखाए, लेकिन ऋषभ पंत भी एक तरफ से बहुत अच्छी बैटिंग किए थे, सत्रह बॉल पर उन्होंने चौंतीस रन लगाए थे, लेकिन उसका उसी बीच बहुत ही ज़्यादा खतरनाक कैच पकड़ा विराट कोहली ने। उसके बाद कैच देखते अनुष्का शर्मा का रिएक्शन एकदम शॉकिंग वाला था। वो विराट कोहली का ये कैच देखकर चौंक गई थी क्योंकि विराट कोहली ने फ्लाइंग कैच पकड़ा था या उड़ कर कर कैच पकड़ा था। एंड ये कैच पकड़ने के बाद विराट कोहली भी दौड़ते हैं एंड उसके बाद वो अनुष्का शर्मा को फ्लाइंग किस देते हैं पूरे मैदान में, और उसके बाद वो जीत का साइन दिखाते हैं टू फिंगर, और उसके बाद ये करके हाथ दिखाते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा लगा। एंड ये मोमेंट एक बार नहीं विराट कोहली ने बहुत बार किया जब जब अनुष्का शर्मा स्टेडियम में आती है। एंड अनुष्का शर्मा का भी जो ये रिएक्शन था, दोनों के बीच जो है बॉन्ड दिखा फील्ड के अंदर, तो ये मैच का सबसे बड़ा मोमेंट था एंड काफ़ी अच्छा लगा। तो गाइस आपका इसके ऊपर क्या कहना कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करके क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दे। Thanks for watching.